हेलो जी, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से welcome आपके अपने चैनल में। तो जी दिन है आज बुधवार का, तारीख है 19 जुलाई, शाम का टाइम हो गया है, शाम के साढ़े पाँच हो गए हैं और हम सब चल दिए मार्केट की तरफ, क्योंकि आ, मुझे बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट सामान है कुछ, वो लेकर आना था। बहुत दिनों से मैं सोच रही थी कि आज जाऊं कल जाऊं, मेरे हस्बैंड को जो है वो टाइम नहीं मिल पा रहा था और अकेले मैं अभी जा नहीं पा रही हूँ, एक्टिवा भी नहीं चला पा रही हूँ मैं, तो मैं परेशान हो गई थी कि और जो मैं लेने जा रही हूँ ना, मुझे सामान वो चाहिए था ज़रूरी, काफ़ी दिनों से मुझे इसकी जो है वो नीड हो रही थी। तो आज जो है हिमांक के पापा को टाइम लगा तो हम चल दिए मार्केट की तरफ और वरुण को भी ट्यूशन से जो है वो ले लिया है। साढ़े पाँच का जो ये टाइम हो गया है, हम हम जाएंगे किला रोड। किला रोड से अभी मैंने सामान लेके हम आ रहे हैं वापस। अब डायरेक्ट जो है एक बार मुझे विशाल में भी जाना है। विशाल में मैं देखूंगी, मुझे कुछ ना टी शर्ट्स वगैरह जो है वो ट्राई करनी है, लॉन्ग टी शर्ट मुझे चाहिए, क्योंकि सारे पुराने जितने भी नाइट सूट्स वगैरह थे मेरे सारे छोटे हो गए। मैं थोड़ी सी ना कंधों की तरफ से हेल्दी हो गई हूँ, तो सारे जो है वो छोटे हो गए हैं, तो वो मैंने ऐसे ही सबको जो है वो बांट दिए, दे दिए किसी किसी को, और एक दो जोड़ी ही मैंने रखा और सारे मैंने दे दिए हैं। कितने सारे जो है वो मैंने कितनी बार क्लोविया से मैंने कपड़े मंगाए थे, नाइट ड्रेसेस वगैरह, तो मैंने सारे के सारे कुछ तो मैंने नए के नए ही दे दिए थे, कुछ मैंने अभी जो अभी नहीं पहन रही थी मैं, मेरे को नहीं आ रहा, तो जो दो दो तीन तीन बार ही पहने हुए थे वो भी मैंने सबको जो है वो दे दिए हैं। और यहाँ पे मैं टी शर्ट जो है वो देख रही थी, लेकिन ये खुली डुली तो थी, लेकिन इसका कलर फिर हिमांक के पापा को पसंद नहीं आया। लेंथ भी ठीक थी, ज़्यादा ना ज़्यादा छोटी थी ना ज़्यादा लंबी थी। आ, मेरे पास एक येलो कलर की जो टी शर्ट है ना, उसकी लेंथ जितनी थी, और हिमांक देख लो कितना जो है वो खुश हो रहा है यहाँ पर। तो आ, मैंने काफ़ी सारी टी शर्ट्स देखी और फिर जो है मुझे पसंद तो आई थी, ये पिंक वाली मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आ रही थी, लेकिन हिमांक के पापा को पसंद नहीं आई तो हमने इसको छोड़ दिया। बच्चों के लिए भी थोड़ा बहुत सामान लिया और वरुण को यहाँ से अपने लिए कुछ लेना था, फाइल फोल्डर होता है ना वो प्लास्टिक वाला, तो वो लेना था, क्योंकि उसको अपने काफ़ी सारा सामान ऐसा होता है, वर्कशीट्स वगैरह होती हैं और भी टेस्ट वगैरह होते हैं, तो बहुत सारा चीज़ें जो उसको रखनी होती हैं। तो पहले वाली फाइल फोल्डर उसकी फट गई थी, तो ये वाली जो है और ली है, और एक दो चीज़ें और ली उसने अपने लिए। अभी जो है सुबह का नेक्स्ट मॉर्निंग हो गई है, सुबह के बज गए हैं साढ़े पाँच और लग गई हूँ किचन में। शाम को फिर जो है खाना वगैरह बनाया, थक बहुत ज़्यादा गई थी ना, मैंने काउंटर टॉप वगैरह कुछ भी साफ़ नहीं किया, और बर्तन भी शाम को इतने थे नहीं, हाँ हम चले गए थे तो हाउस हेल्पर आई होगी पीछे से और हम लोग थे नहीं, तो बर्तन भी शाम के भी थोड़े बहुत जो है वो रखे हुए हैं। तो अभी लगूंगी अपने काम पर। और आज मैं बनाने वाली हूँ, पहले तो मैंने सोचा था कि कढ़ाई पनीर बनाऊँगी, फिर मैंने सोचा कि ये ना, ये देखिए अभी मैं आपको दिखाऊंगी, ये घर पर बनाया हुआ पनीर है और इतना सॉफ्ट है ना, इतना सॉफ्ट, बहुत ज़बरदस्त। और फिर मूड चेंज हुआ, फिर मैंने सोचा कि पनीर की भुर्जी जो है वो बना देती हूँ। और देखिए कितने अच्छे से जो है वो कट रहा है और इतना सॉफ्ट बना। पहली बार मैंने जो है इतना सॉफ्ट पनीर मेरे से बना, सच बताऊँ जो ट्रिक मैंने एक दो वीडियोस देखी थी तो वही ट्रिक मैंने जो है वो फॉलो करी। आ, तो उससे मैं अभी आपको ना अब ये दबा के ही दिखा रही थी कि कितना सॉफ्ट जो है ये बना है। लेकिन ये कल से जो है पानी में डिप था तो, तो हल्का फुल्का जो है वो टूट गया, लेकिन बहुत बहुत टेस्टी जो है पनीर बना था। तो फिर लास्ट में मैंने सोचा कि नहीं पनीर भुजी जो है वो बना देती हूँ। वरुण ने शाही पनीर ले जाने से मना कर दिया, तो कि बोला बोला कि फिर मैंने सोचा अभी पनीर का पराठा भी बना देती हूँ, उसके लिए भी जो है वरुण ने मना कर दिया। फिर लास्ट में कोई ऑप्शन नहीं बचा तो पनीर भुजी जो है वो बना दूंगी, दोनों बच्चों के लंच बॉक्स में चली जाएगी। हिमांक का था कि हिमांक तो आजकल जो पता नहीं कर क्या रहा है, मुझे स्कूल में भी बात करनी है उसके। आ, ना तो सब्ज़ी खाकर आता है, ना कोई आ, मैं फ्रूट देती हूँ वो भी नहीं खाकर आता है। मैं परेशान हो गई हूँ, पता नहीं क्या चल रहा है स्कूल में। और मैं मैं खुद से इतना परेशान हो चुकी हूँ, मैं कहीं जा नहीं पा रही हूँ। अदरवाइज़ कब का मैं वरुण के हिमांक के स्कूल में चली जाती, वहाँ जाकर मैं डिस्कस करके आती क्या चीज़ें चल रही हैं। और यहाँ पर जो है अभी मैं लगा रही हूँ तड़का। सबसे पहले सरसों के तेल में मैंने नमक डाला है ताकि सरसों के स्मेल की जो है महक सब्ज़ी में ना आए, जो होता है ना स्मेल होती है सरसों की, वो ना आए। और फिर उसके बाद मैंने ज़ीरा डाला। जैसे ही ज़ीरा हो गया, मैंने पिसे हुए प्याज जो है वो डाल दिए, मिक्सी में मैंने पीस लिया था, तीन प्याज लिए थे मैंने मीडियम साइज़ के। उसके बाद नमक डाला, थोड़ा हल्दी डाली, गरम मसाला इसमें मैंने ऐड कर दिया है। और इनको मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा सा जो है मैं टमाटो सॉस ऐड करूँगी। और <laughs> मेरे पास वो तो है नहीं भी, टमाटर तो था ही नहीं। तो फिर देखो ये देखिए अभी मैं इसको बिल्कुल हाथों से इतना आराम से टूट रहा था ना, मतलब मज़ा आ रहा था, लग नहीं रहा था। एक मार्केट से भी, मतलब आप ये घर पे बनाया हुआ पनीर मार्केट से भी ज़्यादा हेल्दी होता है जो हम मार्केट के पैकेट वाला लेकर आते हैं ना। और इतना टेस्टी जो है वो बना हुआ था, मैं सच में मेरा आज दिल खुश हो गया कि मतलब मैंने पहली बार इतना अच्छा पनीर जो है मतलब खुद घर पे बनाया हुआ है। और ज़्यादा दूध नहीं था, ये करीबन एक डेढ़ डेढ़ किलो दूध होगा, उस डेढ़ किलो दूध से ये वाला पनीर जो है वो निकल के रेडी हुआ है। और ये देखिए अभी थोड़ी देर इसका जो है और पकाऊंगी थोड़ी देर, क्योंकि इसमें पनीर में मॉइस्चर होता है ना, हल्का फुल्का मॉइस्चर इसका अभी ख़त्म करना है। और यहाँ पर जो है अभी जा रहे हैं वरुण को छोड़ने के लिए। आजकल वरुण की पहले तो बस सात दस तक आती थी, कभी कभी सात बारह हो जाते थे, लेकिन आजकल सात पाँच पे बस आ जाती है और आज तो सात चार पे बस जो है वो आ गई है। और ये देखो ये हिमांक भागते हुए अपने भाई को आवाज़ लगा रहा है, वरुण जो है आगे आगे जा चुका है। और ये रुको रुको रुको, मतलब ये उसके साथ ही उठ गया था छः बजे कि मैं भाई को बस स्कूल छोड़ कर आऊँगा। बहुत बार उठता है ये सुबह, उसके साथ बहुत बार उठ जाता है। वरुण छः उठता है तो ये सवा छः तक उठ जाता है और इसको मतलब बस स्टॉप तक।
तो जी यहाँ पर एक स्लॉट जो है कपड़ों का भी लगा देती हूँ, दो स्लॉट लगाएंगे, एक तो बिल्कुल फुल जाएगा, दूसरे में बिल्कुल तौलिए वगैरह जो हाथ पोंछने वाले तो तौलिए होते हैं ना, फेस टॉवल होता है, दूसरे में स्लॉट में जो है वो जाने वाला है। और एक स्लॉट और बचेगा, वो हाथ से कपड़े धोने का स्लॉट बचेगा, वो जिसमें कपड़े होंगे पाँच छः जोड़ी, एक्स्ट्रा भी हो सकते हैं, वो सारे कपड़े होंगे मेरे। तो वो अभी तो मैं धोने वाली नहीं हूँ क्योंकि मैं काम करके गई हूँ थक, और मेरी बॉडी से ज़्यादा काम नहीं हो पा रहा है अभी। तो बीच में थोड़ा बहुत मैंने रेस्ट भी किया है, मैंने खाना भी खा लिया है। हाउस हेल्पर मेरी आ गई थी, वो बर्तन अभी साफ़ कर रही है, तो वो तब तक मैंने सोचा कि मैं अपना बिस्तर वगैरह झाड़ देती हूँ और फिर उसके बाद झाड़ू वगैरह निकलेगा, तब तक जो है झाड़ू पोछा होगा, मैं नहाऊंगी, पूजा पाठ वगैरह करूँगी, उसके बाद जो है ये चली जाएगी और फिर उसके बाद मुझे आराम करना है, एडिटिंग वगैरह करनी है और कपड़े जो धुल रहे हैं उनको भी जो है वो मुझे सुखाना है। तो बस ये देखिए बिस्तर मेरा बिल्कुल जो है वो सेट हो गया है। और ये कल जो सूट मैंने डाला था ना, आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया है। तो मैं क्या करती हूँ कि ये सूट मैंने अभी दो बार ही डाला है ड्राई क्लीन होके आने के बाद। एक बार मैंने डाला होगा डेढ़ दो घंटे के लिए और कल भी मैंने दो चार घंटे के लिए ही डाला था। कल शाम को मैंने इसको यही फैला दिया था ताकि इसका पसीना वगैरह सूख जाए। अभी इसको ऐसे ही टांग दूंगी क्योंकि अभी दो तीन बार और इसको मतलब थोड़ी थोड़ी देर डालने के लिए, क्योंकि घर पे ऐसे बाहर तो अभी मैं जा नहीं रही हूँ और मुझे रील वगैरह बनाने के लिए जो है वो पहनना होता है। इंस्टाग्राम पे रील वगैरह बनाती हूँ, थोड़ी देर के लिए कपड़े वगैरह चेंज करती हूँ, रील वगैरह बनाती हूँ, फिर अपने वापस वही लोअर टी शर्ट में आ जाती हूँ, क्योंकि अभी मैं सूट सलवार में ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं हूँ। तो जी यहाँ पर जो है मेरा ये गारमेंट्स वगैरह का जो बैग है ये मैंने मंगाया था मीशो से। तो इसमें क्या है कि पीछे काफ़ी सारे कंपार्टमेंट हैं, तो मैं अपनी जो सर्दियों वाली जो सॉक्स है ना, तो वो भी मैं इसमें डाल के रखती हूँ। कुछ का सामान कुछ लेकर आई थी कल, तो वो भी अभी इसमें सारा का सारा जो मैं इसमें कर दूँगी एडजस्ट। और अभी जो हाउस हेल्पर भी चली गई काम करके, मैं भी नहा के आ गई हूँ, अपना कंघी वगैरह करूँगी और उसके बाद मैं करूँगी पूजा पाठ। और गर्मी बहुत ज़्यादा लग रही थी, बाल मैं कंघी कर रही थी ना तो ऐसा लग रहा था कि वापस जो है <laughs> बाल चिपक रहे हैं। और ये कंघा जिससे मैं कंघी कर रही हूँ ना, ये वाला भी मैं जो नया ही लेकर आई, कल ही लेकर आई थी। आ, कुछ बिंदी के पैकेट भी लेकर आई, कुछ रबड़ वगैरह भी मेरे ख़त्म हो गए थे तो वो भी मैं लेकर आई हूँ। तो छोटी मोटी भी काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो लेकर आई हूँ, क्योंकि बेसिक नेसेसिटी की सारी चीज़ें मेरी ख़त्म हो गई थी, बिल्कुल ऐसा लग रहा था। तो कल मैं अच्छा खासा खर्चा करके आई हूँ और मतलब मैं अपनी सामान जो है वो लेकर आई हूँ। और अभी मुझे खर्चा और करना है क्योंकि मुझे मेरे सारे सूट जो अभी लेटेस्ट सिले थे ना बाहर आने जाने के, वो तो मुझे परफेक्ट फिट आ रहे हैं, लेकिन जितने सूट मैंने सर गर्मी के मेरे पिछले साल भी सिले थे और गर्मी के स्टार्टिंग में भी सिले, वो मेरे सारे, मैं मोटी हो गई तो उसकी वजह से टाइट हो गए हैं, तो वो मुझे कोई भी सूट नहीं आ रहा है। तो मुझे चार पांच सूट जो है सिले सिलाए लेने हैं, तो वो देखूंगी मैं ऑनलाइन लूँ कि कैसे लूँ। फ़िलहाल मैं अपनी पूजा कर लेती हूँ, अपना थोड़ी देर पाँच दो मिनट पाँच मिनट जितना भी मैं अपने भगवान के ध्यान में लगा सकती हूँ वो करती हूँ मैं। और उसके बाद जो है फिर अपना आराम से बैठ के अपने घर के काम जो है वो, या मुझे आराम करना है तो वो कर, मन को शांति मिलती है। मतलब अगर आप दो मिनट भी आप यहाँ देते हो ना अपने ध्यान को केंद्रित करके, तो बहुत ज़्यादा शांति जो है वो मन को मिलती है। और स्लॉट मेरा कपड़ों का जो है वो धुल गया था, तो उनको अभी बारी आ गई सुखाने की। और इतनी अच्छी धूप जो है वो निकली हुई थी ना, बहुत अच्छी धूप निकली हुई थी, कपड़े जो है बहुत जल्दी सूख भी जाएंगे। लेकिन ये मेरा मन का ही अरमान थोड़ी देर ही रहा, धूप थोड़ी देर ही रही, फिर उसके बाद चली गई। अभी जो धूप निकली हुई ना, इतनी करारी धूप निकली है बहुत ज़्यादा। फिर थोड़ी देर के बाद फिर जो है धूप फिर चली गई, थोड़ी देर के बाद धूप फिर आ गई, ऐसा ही जो है वो सिस्टम चल रहा है। अभी मैं एडिटिंग कर रही हूँ ना, उस टाइम भी जो है वो धूप चली गई है। देखेंगे जैसा भी होगा कपड़े सूख जाएंगे। वरुण के स्कूल के शूज़ जो है वो अभी कल वहाँ कुछ पानी भर गया होगा तो वो भी सूख रहे हैं, तो आज जो है वरुण दूसरे शूज़ पहन के गया घर वाले ही। देखा जाएगा, मे भी शायद आज स्कूल से नोट भी आ सकता है कि बच्चा जो है वो दूसरे शूज़ पहन के आया है, क्योंकि वरुण के शूज़ गीले थे, वो सूख ही नहीं रहे थे। कल बारिश, उधर बारिश वगैरह हुई होगी स्कूल के साइड, और वहाँ पे जो है वो वाटर रूम में इसके सारे शूज़ में पानी वानी जो है वो भर गया। तो बस अभी जो है एक स्लॉट और लगाऊंगी, उसमें डालूंगी सिर्फ और सिर्फ तौलिए, जो हाथ से पूछने, हाथ पोंछने वाले फेस टॉवल जो होते हैं ना, सिर्फ वो डालूंगी। और उसके बाद जो है मेरा काम हो जाएगा ख़त्म। ये सूखेंगे, इतना मतलब बच्चे आएंगे उस टाइम सुखा दूंगी, क्योंकि अभी तो धुलने में मैं इसको काफ़ी टाइट उसमें लगाने वाली हूँ ताकि अच्छे से रगड़ रगड़ के जो है वो ये धुल जाए। और मेरा काम आज का हो गया फिनिश। सुबह 5:30 बजे का अपना रूटीन मैंने आप लोगों के साथ मैंने शेयर करा है। अभी जो है व्लॉग का एंड करूँगी मैं यहीं पे। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। जो फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much for watching my vlogs. Thank you.